दोस्तों बात अगर वेपन्स की आती है तो हमारे दिमाग में वो काफ़ी बड़े बड़े से हथियार आते हैं जिनका इस्तेमाल जनरली लड़ाई में यानी कि वॉर सिचुएशंस में किया जाता है। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कुछ ऐसे टॉय वेपन्स जिन्हें कि आप अपने घर के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं काफ़ी सारी मस्ती के लिए। तो शुरुआत करते हैं अपनी इस वीडियो की, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Number eight, zuru X shot regenerator. दोस्तों बात अगर टॉय गन्स की हो रही हो तो कहीं ना कहीं पबजी आजकल लोगों के दिमाग में काफी हावी रहता है, जहां पर एक से बढ़कर एक तरीके की गन्स देखने को मिल जाती हैं जिन्हें कि आप अपने हिसाब से मॉडिफाई करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे अटैचमेंट्स रहते हैं उस गेम में, लेकिन ऐसा ही कुछ आपको देखने को मिल जाता है इस तरीके के टॉय गैजेट में। जी हाँ दोस्तों, ये भी एक ऐसी गन होती है जहाँ पर इसके बहुत सारे अटैचमेंट्स भी आपको साथ में मिलेंगे, जिससे कि आप अपनी गन को अपने हिसाब से इस्तेमाल करने के लिए बना सकते हैं। वहीं दोस्तों इसमें आपको छोटी छोटी प्लास्टिक की डॉट्स लोड करनी होती है जिन्हें कि आप फायर करके बहुत सारे गेम्स खेल सकते हैं। ये डॉट पूरी तरीके से प्लास्टिक की बनी होती है और काफी लाइट वेट रहती हैं, जिससे कि अगर ये किसी की लग भी जाती हैं तो उन्हें किसी भी तरीके की कोई दिक्कत नहीं होती। तो इस तरीके से ये गन हो जाती है बेहद खास, जो कि कहीं ना कहीं घर पर ही आपको एकदम रियल वाले पबजी की फीलिंग करा देगी। तो अगर आप भी अपने बच्चों को गिफ्ट करना चाहते हैं या फिर इसे अपने घर पर सजा कर रखना चाहते हैं तो दोनों ही सिचुएशन में ये काफी ज्यादा यूजफुल रहेगी आपके लिए। Number seven, bunch o' balloons. दोस्तों होली में आपने देखा होगा कि बच्चे गुब्बारे में जो है रंग भरकर एक दूसरे पर फोड़ा करते हैं, जिससे कि होली खेलने का मजा ही कुछ और होता है। लेकिन जरूरी नहीं होता कि इसे आप सिर्फ होली में इस्तेमाल करें, बल्कि अगर आपका ऐसे भी मजे करने का मन है गर्मी के मौसम में, तब भी इसमें आप पानी भरकर एक दूसरे के ऊपर मार सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप ऐसे गुब्बारे में पानी भरने बैठ जाएंगे तो आपको घंटों लग जाएंगे, तब जाकर आप जो है पच्चीस तीस गुब्बारे फुला पाएंगे। लेकिन दोस्तों ये गैजेट आपके इस काम को बेहद आसान कर देता है, क्योंकि यहाँ पर आपको बलून्स का एक बंच मिलता है जिसमें कि आप बड़ी ही ईजिली रिफिल कर सकते हैं पानी या फिर कलर को, जिसके बाद इसके साथ खेलने में बड़ा ही मजा आएगा। तो दोस्तों कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये गैजेट कैसा लगा है, और इसकी कीमत की अगर बात करी जाए तो वो भी बहुत कम होती है। तो अगर आप इसकी प्राइस जानना चाहते हैं तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। Number six, toy mortar launcher. दोस्तों बात करी जाए अगर मोर्टार की तो ये बड़ा ही घातक हथियार होता है। इससे अगर दुश्मन के खेमे में दागा जाए तो कहीं ना कहीं ये उन्हें काफी भारी नुकसान पहुंचाता है। लेकिन दोस्तों अगर आप ऐसा कुछ घर पर करना चाहते हैं जिससे कि कोई नुकसान भी ना हो और आपको उसको चलाने की इच्छा भी पूरी हो जाए तो ये गैजेट इस काम के लिए बेहद कमाल का रहेगा। दोस्तों इसके साथ दो छोटे छोटे आपको प्लास्टिक के बने हुए मोर्टार मिल जाते हैं और साथ ही मिल जाता है एक छोटा सा लॉन्चर जो कि स्टैंड के साथ आता है। और बस इसे इस्तेमाल करने के लिए आपको मोर्टार की स्प्रिंग को अनलॉक करना पड़ता है और जैसे ही इसमें रखकर आप फायर करते हैं तो ये काफी दूर तक जाता है। तो इस तरीके से आप लॉन्च कर सकते हैं अपने इस लॉन्चर से मोर्टार को, जो कि बच्चों को काफी इंटरेस्टिंग लगेगा। ये लॉन्चर देखने में काफी रियलिस्टिक इसलिए लगता है क्योंकि इसे काफी ज्यादा बेहतरीन तरीके से बनाया गया है और ये देखने में एकदम असली मोर्टार लॉन्चर जैसा ही लगेगा। जहां पर इसके साथ आपको दो छोटी छोटी मोर्टार्स भी देखने को मिल जाती हैं जो कि काफी अट्रैक्टिव भी होती हैं। तो इस तरीके का गैजेट अगर आप भी चाहें तो एक बार इस्तेमाल करके जरूर देखिएगा।
Number five, Spyra water gun. दोस्तों होली की समय की बात करी जाए तो आप लोगों ने यकीनन कभी न कभी जो है पिचकारी से होली तो जरूर से खेली होगी, जिसमें कि आप अपने सभी फ्रेंड्स को जो है रंग लगाते हैं पिचकारी में रंग भरकर। तो ये गैजेट भी कुछ ऐसा ही होता है जहां पर आप रंग के साथ साथ पानी भी भर सकते हैं और आपस में मजे कर सकते हैं। दोस्तों ये दरअसल एक ऐसी छोटी सी गन होती है जिसमें कि आपको पानी रिफिल करना होता है और जैसे ही दोस्तों आप इसे रिफिल करके सामने वाले के ऊपर फायर करते हैं तो इससे एक तेजी से स्प्लैश फायर होता है, जिससे कि स्प्रे के रूप में काफी सारा पानी बाहर निकलेगा। तो ये चीज बड़ी ही कमाल की होती है जिससे कि आप इसका इस्तेमाल काफी सारी मस्ती मजाक के लिए कर सकते हैं। वहीं दोस्तों ये गैजेट काफी ऑटोमेटेड भी रहता है, यानी कि इसे रिफिल करने में आपको कोई खास सरदर्दी नहीं होगी। बस इसे पानी में डालिए, बटन दबाइए, जिसके बाद ये खुद ब खुद ही रिफिल कर लेता है अपने आप को और बड़ी ही आसानी से आप इसमें पानी भरकर एक दूसरे के साथ मस्ती कर सकते हैं। तो दोस्तों आप भी हमें ये बताइएगा कमेंट करके कि आप भी क्या होली के मौसम में पिचकारी से होली खेलना पसंद करते हैं या फिर normal. Number four, gel blaster. दोस्तों अगर आप गर्मी के मौसम में और भी मस्ती करना चाहते हैं तो ये जेल ब्लास्टर इस मस्ती को और भी ज्यादा बढ़ा सकता है। जी हाँ दोस्तों, दरअसल ये एक ऐसी गन होती है जिसमें कि पानी के छोटे छोटे जेल्स वाली जो बॉल होती है उनको लोड किया जाता है, जिन्हें कि आप अपने सामने वाले के ऊपर फायर कर सकते हैं। ये चीज काफी मस्ती भरी इसलिए हो जाती है क्योंकि इसमें आप काफी सारी जेल्स को एक साथ लोड कर सकते हैं और जैसे ही आप इसे सामने वाले के ऊपर फायर करेंगे तो काफी तेजी से बॉल बाहर निकलती है, जो कि उसको हिट करते ही फट जाएगी। ये चीज काफी मजेदार रहती है और बच्चों के इस्तेमाल करने के लिहाज से भी देखा जाए तो काफी सही होती है, क्योंकि पूरी तरीके से सेफ होती है। इसे आप किसी पर भी फायर करिए, उसे किसी भी तरीके की चोट नहीं आएगी। तो दोस्तों अगर आप अपने बच्चों के लिए एक ऐसी ही गन चाहते हैं जिससे कि वो काफी सारी मस्ती भी कर पाएं और किसी भी तरीके की चोट वोट लगने का कोई चक्कर ना हो, तो इस तरीके की जेल गन काफी बेहतर रहेगी आपके लिए। Number third, Nerf Fortnite rocket launcher. दोस्तों किसी भी वीडियो गेम के अंदर अगर रॉकेट लॉन्चर किसी को मिल जाता है तो मजा ही आ जाती है, क्योंकि वो काफी ज्यादा मजेदार रहता है इस्तेमाल करने में, जिससे कि आप टारगेट सेट करके आसानी से जो है उसमें मजे ले सकते हैं। लेकिन ये बात तो रही वीडियो गेम की। रियल लाइफ में रॉकेट लॉन्चर की अगर बात करी जाए तो वो शायद ही कभी आपको चलाने को मिले, लेकिन अगर आप अपनी इस इच्छा को पूरी करना चाहते हैं तो इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरीके के टॉय गैजेट को, जो कि एक तरीके का ऐसा रॉकेट लॉन्चर होता है जो कि खासतौर पर बच्चों के लिए बनाया गया है। दोस्तों ये एक छोटी सी गन जैसा ही दिखने वाला रॉकेट लॉन्चर होता है, जिसमें कि आपको दो छोटे छोटे रॉकेट्स भी मिल जाते हैं। बस आपको इसे सामने की तरफ से लोड करना होगा और जैसे ही चाहें आप इसे फायर कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको दो छोटे छोटे व्यू फाइंडर भी दे रखे होते हैं, जिससे कि आप निशाना लगा सकते हैं। यानी कि अगर आप इसे निशाने लगाने जैसे गेम्स खेलना चाहते हैं तो काफी बेहतर रहेगा ऐसी जगह पर। तो अगर आप भी चाहें तो इसे ट्राई करके देख सकते हैं, जो कि कहीं ना कहीं काफी ज्यादा एंटरटेनिंग होता है। Number second, Lego light machine gun. दोस्तों मशीन गन को चलाने का भी एक अपना मजा होता है, जहां पर जैसे ही आप ट्रिगर दबाते हैं तो एक के बाद एक गोलियां फायर होना शुरू हो जाती हैं, जिसका एक अपना अलग ही एक्सपीरियंस होता है। तो अगर आप भी फील करना चाहते हैं इस मजे को तो इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरीके की टॉय मशीन गन को। ये खासतौर पर बनाई गई है खेलने के लिए, जिसका इस्तेमाल कर सकते हैं आप और भी काफी सारे गेम्स में। जैसे कि अगर आप इसे निशाना लगाना चाहते हैं तो ये उसके लिए भी काफी बेहतर रहेगी। इसकी खास बात ये होती है कि यहाँ पर आपको मैगजीन मिल जाती है ट्वेंटी वन डॉट्स की, और इस गन की खास बात ये होगी कि जैसे ही आप इसमें सिंगल ट्रिगर प्रेस करते हैं तो एक के बाद एक लगभग इक्कीस शॉट से पांच सेकंड के अंदर ही खाली कर देगी। ये चीज कहीं ना कहीं आपको एकदम असली गन जैसी फीलिंग दे देती है, जैसे कि बस आपने एक बार मैगजीन सेट कर दी और एक के बाद एक जो है लगातार फायर होते रहते हैं। तो दोस्तों बड़ा ही डिफरेंट सा एक्सपीरियंस होता है, क्योंकि होता दरअसल ये एक तरीके का टॉय ही है, लेकिन कहीं ना कहीं ये आपको एकदम रियल गन जैसी फीलिंग करा देता है। तो दोस्तों कमेंट करके बताएगा कि आपको ये मशीन गन कैसी लगी है। Number one, twenty four volt thunder tank. दोस्तों बात अगर बैटल टैंक्स की हो तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा सुनने में तो बेहतरीन लगती है और साथ ही साथ इस्तेमाल करने में। अगर आप कोई मूवी देखेंगे, कोई गेम खेलेंगे तो उनमें टैंक की एंट्री हमेशा से काफ़ी ज़बरदस्त रही है। तो अगर आप भी टैंक का मजा लेना चाहते हैं अपने घर पर ही तो इस तरीके के गैजेट को ट्राई करके देख सकते हैं। दोस्तों दरअसल ये बच्चों के लिए एक बनाया गया ऐसा टैंक होता है जो कि काफ़ी हद तक वर्किंग कंडीशन में होता है, लेकिन चिंता मत करिए, यहाँ पर आप असली गोले फायर नहीं कर सकते, बल्कि छोटी छोटी प्लास्टिक की बॉल्स फायर कर सकते हैं जो कि पूरी तरीके से सेफ रहती है बच्चों के हिसाब से और काफी ज्यादा मजा भी आता है। ये टैंक चौबीस वोल्ट बैटरी से पावर्ड होता है, जिसकी वजह से इसका नाम भी चौबीस वोल्ट थंडर टैंक पड़ा है। और यही नहीं दोस्तों, इसमें जो कैनन होती है वो भी तीन सौ साठ डिग्री पर रोटेट कर सकती है, जिससे कि आप चारों तरफ घूम घूम के इसमें फायर कर पाएंगे। साथ ही इस टैंक को आप आगे पीछे दोनों तरफ मूव करा सकते हैं, यानी कि यहाँ पर आपको बैक गियर भी दे रखा होता है, जिससे कि जब चाहे आप अपने टैंक को पीछे भी कर सकेंगे। तो दोस्तों कमाल की चीज रहती है जो कि आपके बच्चों को काफी हद तक पसंद आने वाली है। तो कमेंट करके बताएगा कि आपको ये प्यारा सा छोटा सा बैटल टैंक कैसा लगा है। वीडियो में दिखाए गए किसी भी गैजेट को अगर आप खरीदना चाहते हैं या फिर उसकी प्राइस के बारे में जानना चाहते हैं तो उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपको कुछ बेहतरीन से गैजेट्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।